आज के इस क्लास में हम आप लोगों को क्लास 12 की फिजिक्स विसे के अंतरगत जो तरंग प्रकास के तता हाइगन्स का सिद्धांत नमक चैप्टर चल रहा है उसके अंतरगत एक बहुत ही महत्तपूर डेरिवेशन डिसकस करने जा रहे हैं उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए यहाँ पर हम यह सीखेंगे कि हाइगन्स की दुतियक तरंगिकाओं के सिद्धांत दोरा तरंगों के परावरतन की ब्याक्या इसका डेरिवेशन कैसे करना है बहुत ही आसान डेरिवेशन है हाइगन्स ने जो अपना दुतियक तरंगिका का सिद्धांत बताया उसी पर हम तरंगों के परावर्तन की ब्याख्या करेंगे ठीक है आपने प्रकास के परावर्तन की घटना पढ़िए प्रकास के परावर्तन की घटना में दो नियम आमने पढ़े हैं पहला नियम पढ़ा है आपने आपतित किरड़ परावर्तित किरड़ और अभिलंब तीनों एक तल में होते हैं उसको भी यहाँ पर दिखाना है हाइगंस के दूतियक तरंकाओं के सिद्दान के अधर पर साथ ही में आपको यह बात यहां पर प्रूब करनी है कि आप तनकोड़ सद्धियो परावरतन कोड़ के बरावरतन कोड़ के बरावरतन का दूसरा नियम है जब यह यहां पर एक हम परावरतक प्रिष्ट बनातें बहीं परा पर्तक प्रिष्ट की यह खास बात होती है कि एक बाग पर प्लाई होती है यह जया बहु देनिफटें में यहां सब师 तुम्हें आपको पुरा प checkpoint करी दोंगा थेकर तो यहां पर हम करेंगे क्या सबसे पहले मानें गी माना एक हमारे पर जेड़ बैना फट क्개र पर एक संतल तरंगाग्र ऑपकत होता है किसी माध्यम में तरंगे कहीं संचरित हो रही हूँ और जब वह माध्यम में तरंगे समान के लाम में हो तो उस दवरान उन तरंगों की संचड की दिशा के लंबोत खीचा गया जो कालपनिक प्रिष्ट होता है वो समतल तरंगागर कहलाता है तो हम मान लेते हैं कि हमारी जो तरंगे हैं या एक समतल तरंगागर ऐसे आपती तोरह माले जो यह आपकी तो यहां पर ध्यान दिजाएगा एक तरंग यह और एक तरंग यह दोनों तरंगे हैं इन दोनों तरंगों के हमने लंबवात जो प्रिष्ट की चाहिए को तो समतल तरंग आगर बोलते हैं तो यहां पर ध्यान दिजाएगा लंबवात होने का मलब इस तरंग और इस लाइन की बीजो एंगल 90 डिगरी होगा यहां पर बहुत ध्यान से समझना है तो जो तरंग आगर की आपकी पहली किरण होती है या पहली जो तरंग होती है वह इस परावर्तक प्रिष्ट पर क्या ह होती है इस तरंग की पेच्छा पहले पहुचेगी ठीक तो यहां पर पहुचेगी जैसे परावर्तक प्रिष्ट पर आप्तित होगी तो हाइगेंस ने अपने दुथियक तरंग का किसी दान के अधर पर क्या बताया कि जैसे यहां पर यह पढ़ेगे और पढ़ने के पशा 파 pro toötis. तो उतने समय में जो दूसरी तंग है हमारी वो बिंदभी पर होगी, होगी की नहीं干ी? माल लेते हैं कि यह जो तरंग को यहां रहे हैं इस मादायममी वी चाल से सन्क्राइद अर्ठ कर रहे हैं और यहां पर फ़ी तरंग का जो समय है वो माल लेते हैं टी वराबर जीरो समय अब जब यहां पर तरंग पहली आएगी इस परावर्ट तक प्रेश्ट पर पढ़ेगी तो यहां से यह परावर्टित होकर आगे ऐस तरीके से कुछ भढ़ेगी बढ़ेगी अब जितने समय में पहली बिंदु ए पर होगी उतने समय में दूसरी तरंग biz कितनी दूरी तया करके यहां पर आजाएगी A-S पर उतने समय में जो पहली तरंग है वो A से परावर्तित होकर आगे बढ़ चुकी होगी अब कितनी बढ़ चुकी होगी इसके लिए क्या करोगे B से A तक की प्रकाल से दूरी माप लोगी और उसी दूरी से आप ऐसे चाप ल जाएगी इस तरीके से हमारे पास एक तरंगाग्र बन जाएगा A-S B-S और जो यह तरंगाग्र होगा वो एक नई दिसा प्रदर्शित कर रहा है मतलब यह हमारा परावर्तित तरंगाग्र है यह आपका वापस और आप देख पा रहा है तरंगे ऐसे हैं ऐसे वापस कुछ बात पले पड़ रही अब थोड़ा ध्यान देना आपको ध्यान क्या देना है यहां पर में एक अभी लंब खीच लेंगे क्या खीच लेंगे एक अभी लंब खीच लेंगे यह हमारा अभी लंब है अभी लंब तल से कितने डिगरी का कोड़ बनाता है तो आपका 90 डिगरी आई, आप लोग देखे वीडियो को थोड़ा सा मोड़े लीजेगा, बड़ी स्क्रीन पर देखेगा और क्वालिटी को थोड़ा बढ़ा लीजेगा, क्योंकि यहाँ पर कॉड़ों के बारे में जानकर यह आपको समझ में आने चाहिए, तो यह आप तन कॉड़ों होगा, और अब ध्यान देजेगा ये जो तरंगाग्र A B ये तरंगाग्र है ठीक है तरंगाग्र जो हता तरंग संचल की दिशा के लंबोद होता मतलब ये वाला जो पूरा कॉंड होगा ये वाला ध्यान देजेगा ये वाला पूरा कॉंड ये 90 होगा और ये कॉंड आई है अगर देख जो ये वाला एंगल आएगा ये आपका 90 माइनस आई होगा बात कुछ समझ में आगई होगी अब आगे देखिएगा यहां पर देखे तो एक अंगल ये वाला बच रहा है ये वाला इस एंगल पर थोड़ा गवर फरमाएगा ये ये वाला एंगल कितना होगा तो देखिए यह आपका है आपका होगी यह लंब है इमारा तो लंब जो होता है maiorा फिर्अ और बनाता है ठीक है तो जाल दिजेगा यह लंब है ऐसी ठीग है अब यहां पर जो यह यह वाला एंगल है यह बन रहा है नभए माइनस i. बन रहा है कि नहीं बन रहा है? तो यह वाला एंगल कितना होगा आप तुरांट बताओगे i. क्योंकि यह दोनों कोड़ों का योग 90 है. तह एक 90 माइनस है तो दूसरा आई और अगर एक आई है तो दूसरा 90 माइनस भी मतलब ये वाला जो कौण बनेगा वो कौण आई आपका बनेगा कुछ बात पढ़ ले पढ़ रही टेक इतने बात पढ़ ले पढ़ गई होगी उम्मीद है आप यहां पर देखिए तो यहां पर में एक अबिलंब केज देते हैं इस बिलंदु पर भी एक अबिलंब केज जैसे आप समझ पाएं ठीक है मैं मिक्स नहीं करना है बस इसको डाट-डाट कर दाए ती अभी लंब है ठीक है और ये जो है ये तरंगागर की दिसा तरंगागर तरंगागर तरंग संचल की दिसा के लंब होता है मतलब ये 90 को बनाएगा अब ध्यान देजीएगा यहां पर आपको क्या देखना यहां पर सीखना यह है कि यह अभी लंब है और यह परावर्तित करड़ है परावर्तित करड़ और अभी लंब की बीच क्यों सा कोड़ बनता है परावर्तन कोड आर बनता है यह आप सभी को पता है अगर यह परावर्तन कोड आ रहे है और यह हमारा अ क्योंकि यह 20 डीकर तरंग्र के दिशा के क्या होता है मतलब यह वाला यह पूरा एंगल हो minus R हो गया, तो 100% ये वाला angle कितना हो जाएगा R, क्योंकि इधार से फिर ये अभी number पढ़ जाएगा, इधार से फिर यह इसाव लगन पढ़ जाएगा, और ये वाला angle अगर 90 minus R हो रहा है, तो 100% ये आपका R होगा, क्योंकि कि दोनों का यूग कितना होगा भई 90 क्योंकि अब लम की चाहे तो दोनों का यूग 90 होगा तो एक 90 माइनस र तो दूसरा आर होगा 100% बात को समझ में आ रही कि नहीं इतनी बात अगर आपको समझ में आ गई है तो डेरी वेशन में ज्यादा कुछ नहीं बचा हुआ है समझ अब फर आप खोग को दिहान देना है एक यह वाली तिरभुँट पर आपको दिहान देना यह वाला एस आई ड इस पर एक समतल थे रिच्षा आपतित होता है तो कि अबिघ भान लेते हैं कि आ आप जो जो समतल तरंग आगर है समतल तरंग आगर की जो पहली तरंग है या जो पहली तरंग हो बिंद ए पर टी बराबर जीरो समय पर आपतित होती है उतनी समय पर जो दूसरी तरंग है वो बिंद बी पर हो रही होती है जितने समय में बिंद बी से चल कर दूसरी तरंग एडास पर पहुँचती उतना शमय में जो पहली तरंग है व परावर्ता प्रिष्ट पर परावर्तित हो करके कितना बढ़ जाती है बीडैस पर पहुच जाती है ठीक है अगर यह माध्यम में वियचार्ण से चल शब लाई है तो आपको पता है यदि माध्यम में माध्य में तरंगों की चाल V तथा समय कितना हो टी हो तो आप जानते हो कि दूरी बराबर क्या होता है दूरी बराबर होता है चाल गुड़े समय होता है के prince supplier यहां पर दूरी किते हैं कि जा रही है ईसे बिड़स तक बोलो या पी से अजैस तक बोलो क्यों क्यों क्योंकि आपने बी से दैस तक की दूरी को माप के ही हिधार से चाप लगाया मदलब बीड़स और ए gol ही होगी तो हम ब्हुत सकते हैं क्या भई एडायस लिखें चाहें और चाहें यह लिखें दोनों दूराइं भरबर रहे Hmm आपके पर यहां से यहां से heakti गी कितने हुचेकी तदूरी दोनों के दोरातसा है कि कि तरह से कितने होजाए कि वीटी अब यहां पर आपको क्या ध्यान देना है कि यहां पर जो तिरभुषवज बन रहा है बिड़ेस एड़ेस लिखोगे संब कोंड तिरभुज कौन सा तिरभुण लेंगे संब कॉन तिरभुज ए बीड़ेस figure को बहुत ध्यान से देखेगा A, B, A-S है ना A, B, A-S में हम समकोर तिर्बुज में पढ़े हैं क्या पढ़े हैं कि sin theta जो होता है वो लंब बटे कड़ के बराबर होता है इस तिर्बुज को बाहर निकाल लेते हैं तुमको समन में आ जाए ठिक, यह कुछ ऐसे बना है A, B, A-S और यहां का angle आपका आई है और यह वाला angle कितना होगा 90 होगा, क्यों? क्योंकि यह तरंगागर की दिशा है और तरंगागर जो होता है वो तरंग संचड की दिशा से 90 degree का कोड़ बनाता है कि सम 90 degree के सामने कुझा सदे कड़ होती है और कोड़ के सामने कुझा लंब होती है तो कोड़ आई है इसके सामने कुझा लंब हो जाएगी B, A, D, S ठिक, तो कोड़ कितना है? आई, लंब हो जाएगा B, A, D, S और कड़ की बात करें समकोंड तिरबुच कौन सा मिल ला है आप कहोगे A B डैस A डैस समकोंड तिरबुच A B डैस A डैस में ठीक अब इसकी आकरती थोड़ा अलग बना के आपको दिखाते हैं यह कुछ ऐसा बना हुआ है आप देख पा रहे हो यहाँ पर B डैस है यह आपका A है और यह A डैस है ंgagri की दिखा है तो इसके बीच की सामने बुझा होगा यह वाला नब्यदोटीफ होगा नब्य यह कोड के सामने बुझा लंब होगी तो यहाँ पर ले लेंगे Great Lab &值 सामने कितनी जाएकी AB डैस और कड की बात करें संहामारा northern समत पारे हूं, AB-10 की वेलू मैंने बताए कितनी होगी VT और बटे में A-10, इसको मान लेंगे समी करड़ 2, बात कुस्सम में आ रही, अब लिखो के समी करड़ 1 वा 2 से, क्या लिखो के, समी करड़ 1 वा 2 से, समी करड़ 1 वा 2 से आप देखिए, sin-I का मान b, VT बर्टे A-10s आया, sin-R का मान b आप आपका VT बर्टे A-10s आया, तो आप sin-I का मान भी उतने हैं, जितना sin-R का मान, तो हम यह कह सकते हैं, समी करड़ 1 से, कि sin-I जो होगा, वो किसके बराबर होगा, तो आप कहोगे sin-R के बराबर, तो लना करेंगे साइन साइन हड जाएगा तो आई बराबर कितना हो जाएगा आई बराबर आई कहने का मतलब सीधा ये है कि जो आपतन कोड है जो आपतन कोड है वो किसके बराबर हो रहा है तो आप कहोगे परावरतन कोड के बराबर क्योंकि आर क्या है भई परावर्तन कोड है आई क्या है आपतन कोड है ठीक है ना तो यही क्या है यह आपतन कोड बराबर परावर्तन कोड यही क्या है यह परावर्तन का दूसरा नियम यही परावर्तन का दूसरा नियम और आपको तो परावर्तन के दोनों नियम प्रूब क प्रावर्तित तरंग्रणी आप लय 딱 आयए और अब ये जो खीचा गया है ये तीनों एक कागस तल क्या आधराकर भी निहर बात का बहुत है तो इस तरहिकर के सिनिक हो प्रावर्तित करणाओं के सिथा तो उम्मीद है कि आप सभी लोगों को अच्छी तरीके से डेरीवेसन सब्ज़ में आगया होगा झाल झाल